हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे है मेरे पास Samsung Galaxy M31s, जो कि लेटेस्ट यहाँ पे सैमसंग की तरफ से एक मिड रेंज डिवाइस आपको देखने को मिलता है। हालांकि ये आता है एक्सिनोस के 9611 प्रोसेसर के साथ, जो कि हमने यार 10,000 के फ़ोन में भी सैमसंग के देखा है और अभी ये 20,000 के करीबन फ़ोन रहता है, इसके अंदर भी वही देखने को मिलता है। लेकिन इसकी मेन एक अच्छी चीज़ ये है कि इसके अंदर 6000 mAh की बहुत ही बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, लेकिन उसके हिसाब से यार फ़ोन काफ़ी हल्का लगता है और इसका जो आप देख सकते हो थिकनेस भी काफ़ी कम लगती है। आज के वीडियो में यहाँ पे हम इसका फुल चार्जिंग टेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि इसके बॉक्स के अंदर आपको ये 25 वॉट का सुपर फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है, जो कि टाइप सी वाला चार्जर है और इस रेंज में यार बिल्कुल भी ये नहीं देखने को मिलता है। Type C to type C इसके अंदर चार्जिंग देखने को मिलती है। सो यहाँ पे मैंने इसको फुल्ली डेड कर दिया है, यानी अभी इसके अंदर कोई भी चार्जिंग नहीं है। इवन यहाँ पे इंडिकेट भी नहीं कर रहा है यार, मैं बटन दबा के रख रहा हूँ क्योंकि 0% से पूरी यहाँ पे खत्म हो गई है चार्जिंग। इसके अंदर 6000 mAh की जो बहुत ही बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, उसके बारे में अब पता चलेगा कि ये 25 वॉट के इस चार्जर से कितने टाइम में यहाँ पे ये चार्ज हो जाएगी और ये कितना टाइम आपका यहाँ पे लेगी चार्ज होने में फुल। उसके बाद तो यार बैटरी टेस्ट हम जरूर करेंगे कि ड्रेन करके कितना टाइम लगता है इसको यार खत्म होने में। पहले हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि कितने टाइम में यहाँ पे ये फुल चार्ज हो जाती है। मैंने यहाँ पे टाइमर भी इसको ऑन कर दूंगा जैसे ही यहाँ पे ये चालू हो जाएगा। तो चलो जल्दी से इसको कनेक्ट कर लेते हैं और आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कितना टाइम इसको लगने वाला है फुल चार्ज होने में अपने Samsung Galaxy M31s को। और इसको यहाँ से टाइमर हम स्टार्ट करेंगे और आपको क्लिक की भी आवाज आ जाएगी, तो आ गई है और यहाँ पे ये पावर भी हो जाएगा। इसको यहाँ पे वाईफाई से कनेक्टेड छोड़ूंगा। इसके अंदर आप देख सकते हो आ गया है, लोगो देखने को मिल गया है। इसको कुछ सेकंड के लिए यहाँ पे छोड़ देते हैं ताकि हम इसको चालू कर पाएं। 1 से 2 मिनट में मैं इसको चालू करके यहाँ पे चार्ज करके आपको दिखाऊंगा, उसके बाद आपको यहाँ पे पूरी चीज दिखा देता हूँ। देख सकते हो जीरो का आपको कुछ इस तरीके का लोगो देखने को मिल जाता है। काफी कूल चार्जिंग एनिमेशन यहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी चीज है। यहाँ पे हम इसको 1 से 2 मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि इसको हम ऑन कर पाएं। ऑन करने के बाद हम इसको पूरा 100% तक ऑन ही स्टेज में चार्ज करेंगे। अगर मैं आपको यहाँ पे टेम्परेचर दिखाऊं तो पहले यहाँ पे हम अपना रूम का टेम्परेचर देख लेते हैं, जो कि 31.8 आपको देखने को मिलेगा। अगर फोन का हम फ्रंट साइड में टेम्परेचर देखने को देख लें तो 34.7 आपको देखने को मिलता है और बैक साइड पे आप देख सकते हो 35.1 आसपास यहाँ पे आपको आ गया है, 35.3 यहाँ पे पहुंच गया। थोड़ा सा हीट अप है, हालांकि मैंने इसको यूज नहीं करा है, लेकिन हीट हो गया है थोड़ा सा, I don't know. लेकिन यहाँ पे 1% आ गई है बैटरी। इसको ऑन करके देख लेते हैं, 1 मिनट हो गया है, 1 मिनट 30 सेकंड की ऑन होता है कि नहीं होता है। 2% आ गई है बैटरी, तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हो Samsung Galaxy M31s secured by Knox. हालांकि केनॉक्स का कोई फीचर वगैरह ऐसा मुझे देखने के लिए मिला नहीं, जो कि मैं ढूंढ रहा था लेकिन फिलहाल के लिए तो नहीं मिला है। इसको चालू हो जाने देते हैं और देख लेते हैं कितने टाइम में ये आपका फुल चार्ज यहाँ पे करेगा। दो मिनट यहाँ पे हो गया है, दो मिनट में हमने इसको ऑन कर लिया है। अब हम डायरेक्टली इसको चेक करेंगे कि 10 मिनट में कितना चार्ज आपके लिए यहाँ पे दे देता है, कितना आपको जूस यहाँ पे दे देता है। और एक चीज आपको दिखा दूं कि सुपर फास्ट चार्जिंग यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा। एंड उसी के अलावा आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हो वाईफाई कनेक्टेड है और बस वाईफाई ही कनेक्टेड आपको मिलेगा, ब्लूटूथ वगैरह सब ऑफ है। और ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो कि टू परसेंट आपको यहाँ पे चार्जिंग दिखा रहा है। तो चलो इसको हम यहाँ पे लॉक करके इसको रख देते हैं और 10 मिनट में आपसे मिलता हूँ, कितना चार्ज होता है दिखाता हूँ। सो आप देख सकते हो 10 मिनट यहाँ पे हो गया है। अगर हम यहाँ पे चेक कर लें तो चार्जिंग आपको सेवन परसेंट देखने को मिलती है, यानी 10 मिनट के आसपास आपको सेवन परसेंट चार्जिंग देखने को इसके अंदर मिल जाएगी, जिसको आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अगर बात कर लें यहाँ पे टेम्परेचर की, तो आपको यहाँ पे टेम्परेचर दिखा देता हूं तो 39 के आसपास, ओके, तो कम हो गया है थोड़ा टेम्परेचर, 38, 38, 38.2 आपको फ्रंट में मिलेगा। एंड अगर बैक में यहाँ पे देखें तो यहाँ पे 38, यहाँ पे भी 38 ही देखने को मिलता है। नीचे के साइड में, वाओ, नीचे के साइड में काफ़ी कम हो गया है, यहाँ पे 34 दिखा रहा है, ऊपर के साइड में 38 दिखा रहा है एंड फ्रंट साइड में ऊपर उसमें भी 38 है और नीचे के साइड में 34 है। तो ऊपर ही प्रोसेसर है और वो थोड़ा सा हीट हो रहा है। और देख सकते हो यहाँ पे टेबल में 31 के आसपास टेम्परेचर आपको देखने को मिल रहा है। तो 7% आपको यहाँ पे चार्जिंग देखने को मिल जाएगी 10 मिनट के अंदर। अब यहाँ पे हम डायरेक्टली बात करेंगे इसको हाफ एन आवर में कितना परसेंट हो जाता है। तो चलो मिलता हूँ आपको आधी घंटे बाद में। एंड आपको एक चीज और दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ मिल जाएगा सुपर फास्ट चार्जिंग, चार्जिंग 8% आपको ये भी नोटिफिकेशन दिखा रहा है। और यहाँ पे आप जाके देख भी सकते हो चार्जिंग में कि फास्ट चार्जिंग ऑन है और इसमें आपको ऑप्टिमाइज पावर मोड देखने को मिलता है और पावर सेविंग मैंने कुछ ऑन ऐसा नहीं करा हुआ है। तो चलो सुपर फास्ट चार्जर कनेक्टेड है और देख लेते हैं कितना टाइम लिखा हुआ है यहाँ पे। हालांकि 4 घंटा 9 minute until full, oh my god, तो 4 घंटा लगेगा इसको चार्ज होने में, बहुत टाइम जाने वाला है। तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना यार प्लीज। सो गाइज यहाँ पे हो गया है 32 मिनट्स, आपको यहाँ पे दिखा दूं तो आप देख सकते हो, और 30 मिनट की बजाय 32 हो गया, सॉरी। और यहाँ पे 26% आपको देखने को मिल जाएगा कि चार्जिंग हो गई है। थोड़ी सी स्लो चल रही है आई थिंक, मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि मेरा वाईफाई कनेक्टेड है, हो सकता है इससे थोड़ा डिफरेंस पड़ रहा हो और मे भी पड़ेगा ही, ऐसा है ही। लेकिन यहाँ पे मेरे पे कोई भी सिम नहीं लगा है तो इससे मुकाबले थोड़ा थोड़ा इधर उधर हो जाता है। ऐसा तो नहीं होगा कि आप यार अपना एयरप्लेन मोड में फ़ोन को चार्ज करोगे, इवन आपका नेटवर्क रहता है वो फ्लक्चुएट होता ही रहता है। तो मेरा वाईफाई है वो वर्क कर ही रहा है बैकग्राउंड में। और आपको अगर मैं टेम्परेचर दिखा दूं तो फ्रंट में देख सकते हो 38 के समथिंग यहाँ पे हो गया है, 38.4 56, 38.6 आपको दिखेगा। और बैक साइड में 38 पॉइंट 38 से थोड़ा नीचे हो जाएगा, 37.8 आपको देखने को मिलेगा। तो फ्रंट थोड़ा सा हीट हो गया है और आपको टेबल में अभी भी 31 ही देखने को मिलता है। 27% चार्जिंग यहाँ पे हो गई है। अब इसको मैं डायरेक्टली चेक करूंगा 100% पे कि कितने टाइम में ये 100 हो जाता है। आई थिंक 2 आवर्स के आस समथिंग इसको यहाँ पे लगने वाला है 100% होने में। सो ओके गाइज, यहाँ पे ये फुली चार्ज हो गया, आपको देख सकते हो 100% फुली चार्ज आपको देखने को मिलेगा। मुझे करीबन लगे हैं यहाँ पे 2 घंटा 18 मिनट इस 6000 एम एच बैटरी को फुली चार्ज होने में। और आप यहाँ पे देख ही सकते हो कि वाईफाई मेरा ऑलरेडी कनेक्टेड था, तो काफ़ी सारे नोटिफिकेशन वगैरह भी बैकग्राउंड में आ रहे थे। तो इससे आप एक चीज़ तो समझ सकते हो कि अगर आप नेट को ऑफ करके इसको यूज़ करोगे तो मे बी आपका फास्टर चार्ज हो जाएगा करीबन 2 घंटे के आसपास। और 6000 एम एच बैटरी 25 वॉट के इस चार्जर से मुझे लगता है काफ़ी अच्छा 2 घंटे में ये फुल चार्ज हो जाएगा आराम से बिना किसी प्रॉब्लम के। उसी के अलावा अगर मैं आपको टेम्परेचर यहाँ पे चेक करा दूं तो टेम्परेचर 37 के आसपास आप देख सकते हो फ्रंट में, और बैक में आपको यहाँ पे टेम्परेचर 37 से थोड़ा नीचे 36 के आसपास यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और 35 हो गया है। तो एक अच्छी चीज़ है कि ज़्यादा ओवर हीट बिल्कुल भी यहाँ पे ये नहीं हुआ है और ये एक अच्छी चीज़ यहाँ पे रहती है। ओवरऑल मैं इसकी चार्जिंग स्पीड से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ एज़ कंपेयर टू नॉर्ड, जिसने बहुत ज़्यादा टाइम लिया था। उसकी बैटरी भी छोटी थी एंड उसका चार्जर भी थोड़ा सा बड़ा था, आई थिंक 30 वॉट का था। लेकिन यहाँ पे सैमसंग ने काफ़ी अच्छा काम किया है। अब यहाँ पे फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन आने वाले वीडियो में आपके लिए इसका बैटरी टेस्ट एक्सट्रीम वो भी लेके आऊंगा, साथ ही साथ पबजी टेस्ट वगैरह भी लेके आऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। आपको कैसी लगी चार्जिंग स्पीड इसकी तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।